Good morning student, मैं हूं Sushil Swami. Today's we are going to discussion a very important topic latent heat. आज हम बात करने वाले हैं वो लेटेंट हीट के बारे में अपने बात करने वाले हैं। प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने देखा था कि मैटर की जो स्टेट्स है वो आपस में इंटरकन्वर्टिबल कैसे है, उसके ऊपर हमने टेम्परेचर और प्रेशर का हमने इस पर इफेक्ट देखा था कि what is the effect of temperature and what is the effect of pressure. ठीक है, आज हम जो बात करने वाले हैं लेटेंट हीट के बारे में, लेकिन लेटेंट हीट से बात करने से पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या बात करेंगे, यहाँ पे चलो टॉपिक अपने लिख देते हैं, very important topic latent heat. Okay, लेकिन इस टॉपिक के बारे में हम बात करने से पहले सबसे पहले हम जो कुछ टर्म्स के बारे में हम बात करेंगे जो इस लेटेंट हीट के अंदर भी यूज़ होंगे और आगे फर्दर जो आपके जो चैप्टर्स हैं या जो आपकी जो नेक्स्ट जो क्लासेस हैं उसके अंदर भी आपके यूज़ होंगे। And you must know about that terms, क्योंकि आपको वो टर्म्स काफ़ी ज़्यादा क्लियर होने चाहिए, क्योंकि बार बार जब आपके टॉपिक्स में वो जो टर्म्स आएंगे तो आपको लगेगा कि क्या ये इस टर्म्स का मीन क्या है। अगर आपको टर्म्स ही क्लियर नहीं होंगे तो आपको टॉपिक भी काफ़ी दिक्कत होगी आपको समझने में। ठीक है, तो सबसे पहले हम जब बात कर लेते हैं, यहाँ पे बात करते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में। ठीक है, क्योंकि लेटेंट हीट है उसमें अंदर हम कुछ जो टॉपिक जो टर्म्स यूज़ करने वाले हैं उसके बारे में क्लियर बात कर रहे हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करें एटमो एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ठीक है, जो पीछे जो वीडियो जो हमारे जो प्रीवियस जो वीडियो थी उसके अंदर हमने प्रेशर के बारे में हमने बात किया था कि जो प्रेशर जो है उसका क्या इफेक्ट होता है स्टेट्स को चेंज करने के लिए। अब अपने जो एक वर्ड यूज़ करने वाले हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। एटमॉस्फेरिक प्रेशर को अपने शॉर्ट फॉर्म में अपने ए टी एम इस तरह से ए टी एम, उसके बाद में आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर आप इसको सीधा ऐसे लिख सकते हैं। ओके, आपके शॉर्ट फॉर्म में इसको ए टी एम प्रेशर यानी एटमॉस्फेरिक की शॉर्ट फॉर्म में ए टी एम। ओके, अब अपने यहाँ पे बात करते हैं कि what is the definition of atmospheric pressure. देखिए स्टूडेंट, नाम से पता लग रहा है कि एटमो यानी कि एटमो यानी कि एनवायरनमेंट, आपका जो एनवायरनमेंट है एटमॉस्फेयर है, एटमॉस्फेयर से आपका जो प्रेशर जो एक्सर्ट होगा that is known as atmospheric pressure. तो इसकी डेफिनेशन क्या होगी स्टूडेंट, इसकी डेफिनेशन के बारे में अपने बात करें, what is the definition of atmospheric pressure. अब इसमें pressure exerted by Earth's atmosphere, ठीक है, यानी कि एटमॉस्फेयर जो प्रेशर जो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, उसको आपने डिफाइन कैसे कर सकते हैं, pressure exert by earth atmosphere. And you can say, आप एक अनदर डेफिनेशन भी इसकी आप ले सकते हैं, pressure Exerted by weight of the atmosphere. आप यहाँ पे वेट के बारे में बात कर लीजिए, या तो ये ऐसे अपने मैंने यहाँ पे कहा earth atmosphere, okay, earth atmosphere या वेट ऑफ एटमॉस्फेयर, ओके। जो प्रेशर एग्जर्ट होता है एटमॉस्फेयर के through, that is known as atmospheric pressure. For example देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे जैसे अपने इसको डायग्राम के थ्रू देख सकते हैं, ये हमारे जैसे अर्थ का वो सरफेस है या लैंड है जहाँ पे हम रहते हैं, और ये आप अगर इसको ध्यान से देखें तो ये हमारा क्या है, एटमॉस्फेयर। क्या है, एटमॉस्फेयर, ओके। कोई भी पर्सन है या कोई भी जो ऑब्जेक्ट है, ये यहाँ पे मान लो कि इस अर्थ पे, इस लैंड पे, इस जगह पे है, तो इसके ऊपर, तो इसके ऊपर जो एयर है, इसके ऊपर जो एयर है, तो एयर को आपको पता है एयर is a matter, क्योंकि हम इसके बारे में ऑलरेडी बात कर चुके हैं। एयर यहाँ पे क्या है, ये एयर, एयर यहाँ पे क्या है, matter, and you know that what is matter, you know about the definition of matter, जो जिसका जो स्पेस ऑक्यूपाई करता है और उसका कोई ना कोई मास होता है। क्या होता है, उसका कोई ना कोई मास होता है, यानी मास यानी इसको अपने कह सकते हैं उसका कोई ना कोई वजन होता है। अगर मान लीजिए कि इस एटमॉस्फेयर में ये जो गैसेज हैं, अगर इसका कोई ना कोई वजन है, तो ये जो ऑब्जेक्ट है, इस ऑब्जेक्ट पे ये वजन एक प्रेशर लगाएगा। यस और नो? ये जो भी मान लीजिए कि यहाँ पे जो ऑब्जेक्ट है वो एक प्रेशर को फील करेगा नहीं करेगा, यानी कि जो एटमॉस्फेयर के थ्रू, एटमॉस बाय एटमॉस्फेयर किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर अगर कोई प्रेशर लगता है, that pressure known as atmospheric pressure. Atmospheric क्यों? क्योंकि ये जो प्रेशर कौन लगा रहा है, एटमॉस्फेयर लगा रहा है। अगर एटमॉस्फेयर लगा रहा है तो उसको अपने क्या बोलेंगे, atmospheric pressure. I think student आपको बहुत अच्छी तरीके से क्लियर हो गया कि एटमॉस्फेरिक प्रेशर क्या है। अगर मैं मान लीजिए हम यहाँ पे हैं, आपके जैसे मान लो आपके ऊपर एटमॉस्फेयर है या मेरे ऊपर एटमॉस्फेयर है, हम सभी के ऊपर एटमॉस्फेयर है, तो एटमॉस्फेयर के थ्रू अगर हम पे कोई प्रेशर एग्जर्ट होता है, कोई प्रेशर हम फील करते हैं, तो उसको हम बोलते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर। ठीक है स्टूडेंट, I think आपको बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट अपने बात करते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर किससे किया जाता है। अगर अपने यहाँ पे बात करें measure, measured of atmospheric pressure, atmospheric pressure किससे मेजर किया था, कोई ना कोई डिवाइस होती होगी, तो इसको अपने किससे इसको अपने आ, करते हैं, कोई एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट, कोई आप इस बारे में जानते हैं, तो इस इंस्ट्रूमेंट का नाम है बैरोमीटर। ठीक है, काफ़ी स्टूडेंट को पता भी होगा, अगर नहीं पता तो आप इसमें देखिए उस अपने इंस्ट्रूमेंट को अपने क्या बोलते हैं, barometer. Barometer is in is an instrument, यानी कि atmospheric pressure is measured by an instrument called a barometer, यानी कि एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट जिसके थ्रू एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर किया जाता है, that known as barometer. और बैरोमीटर के कारण, बैरोमीटर से मेजर करने के कारण इस एटमॉस्फेरिक प्रेशर को एक नाम से और भी जानते हैं। Atmospheric pressure is also referred to as barometric pressure. ठीक है, इसको अपने एक बैरो <clears throat> Metric pressure, इसको अपने बैरोमेट्रिक प्रेशर के नाम से भी जानते हैं। क्यों? क्योंकि इसको जो डिवाइस है उसका नाम क्या है, बैरोमीट-, बैरोमीटर, और बैरोमीटर से इसको अपने मेजर करने की वजह से <clears throat> इस अपने एटमॉस्फेरिक प्रेशर को एक दूसरे नाम से भी जानते हैं, that known as barometric pressure. What I, what is SI unit? System international, इसकी जो अगर अपने इंटरनेशनल सिस्टम के यूनिट के बारे में अपने बात करें तो वो क्या है, SI unit. SI unit of pressure is pascal. Unit of pressure is pascal. Pascal को अपने शॉर्ट फॉर्म पी ए से इसको डिनोट कर सकते हैं। ओके, अब आपको I think atmospheric pressure clear हो गया होगा कि आगे मैं जब भी अपने टॉपिक के अंदर एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बारे में अपने बात करूँ तो आप किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट नहीं होगा। ओके, नेक्स्ट हमारा जो टर्म है वो है एमपी यानी कि melting point. Okay, melting point. What is melting point? What is melting point? The temperature at which solid state goes into the liquid state at atmospheric pressure. अब देखिए स्टूडेंट, इस डेफिनेशन के अंदर हमने एक एटमॉस्फेरिक वर्ड यूज़ किया है। अगर मैं डायरेक्ट आपको मेल्टिंग पॉइंट बताता और उसके अंदर एटमॉस्फेरिक प्रेशर अगर मैं वर्ड यूज़ करता तो शायद आपको प्रॉब्लम होती, लेकिन अब आपको प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि हम उसके बारे में डिस्कशन कर चुके हैं। तो इसकी अपने डेफिनेशन के बारे में अपनी बात क्या करें, the temperature at which solid state goes into the liquid state at ATM, मैंने इसको शॉर्ट फॉर्म लिखा है, atmospheric pressure <clears throat> is called melting point. Melting point एक काफ़ी बड़ा वर्ड हो जाता है तो उसको अपने शॉर्ट फॉर्म के अंदर इसको अपने डिनोट करते हैं एमपी। ओके, कहीं भी अगर अपने शॉर्ट फॉर्म के अंदर एमपी यूज़ किया हो तो don't worry, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। तो आपको पता है कि what is the full form of MP, melting point, यानी कि एक ऐसा, अ, टेम्परेचर, ऐसा फिक्स टेम्परेचर जिसके ऊपर कोई सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट होता है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे अपने एक सॉलिड लेते हैं। ओके, तो सॉलिड मैंने यहाँ पे लिया। अब ये जो सॉलिड जो है, ये सॉलिड लिक्विड में जब स्टार्ट होगा, लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट होगा, तो उस टेम्परेचर को अपने क्या बोलेंगे, मेल्टिंग पॉइंट। मैंने यहाँ पे इसका वाटर का एग्जांपल जैसे लेते हैं, वाटर की जो सॉलिड फॉर्म जो क्या होती है आइस, और आइस अब यहाँ पे लिक्विड फॉर्म में जब स्टार्ट जब होगी लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होना, तो उस टेम्परेचर को अपने क्या बोलेंगे, उस टेम्परेचर फिक्स टेम्परेचर। ये टेम्परेचर हर किसी जो सॉलिड जो है उनका फिक्स होता है, एक स्पेसिफिक टेम्परेचर होता है। सभी सॉलिड एक ही टेम्परेचर के ऊपर मेल्ट नहीं होते, सभी की जो मेल्टिंग पॉइंट डिफरेंट डिफरेंट होगा, ये वेरी करेगा so substance to substance. Okay, तो यहाँ पे अगर अपने आइस के बारे में अपने बात करें तो इसका जो zero degree zero degree Celsius में क्या होता है, ये लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट होता है। तो अगर आपसे पूछा है what is the melting point of ice, then your answer is zero degree Celsius. Okay, अब अपने जो नेक्स्ट अपने बात करते हैं, देखिए यहाँ पे एक बात मैंने और बोली, the temperature at which solid state goes into the liquid state at atmospheric pressure, यानी कि एटमो आपने जो प्रेशर अपनी तरफ से कोई एक्सटर्नल प्रेशर नहीं लगाना। अगर आपने एक्सटर्नल प्रेशर लगाना होता है तो हम उसको यहाँ पे रिप्रेजेंट करते हैं कि आपने प्रेशर कितना लिए है, लेकिन ये एटमॉस्फेरिक जो प्रेशर जो है ये एक नेचुरल एटमॉस्फेरिक प्रेशर है जो किसी पर्टिकुलर एरिया पे जो नेचुरली तरीके से होता है, आपने उसमें कोई भी एक्सटर्नल अपनी तरफ से कोई भी चेंज नहीं किया। Okay, now we discussion another point, boiling point. Boiling point, what is the mean of boiling point? देखिए जैसे मेल्टिंग पॉइंट था, मेल्टिंग पॉइंट जो यूज़ होता है वो किसके लिए यूज़ होता है, सॉलिड के लिए। किसके लिए? सॉलिड के लिए। और यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट जो यूज़ होगा वो किसके लिए यूज़ होगा, लिक्विड के लिए। तो ये स्टूडेंट आपने बिल्कुल ध्यान रखना है। मेल्टिंग पॉइंट यानी मेल्ट क्या होता है, मेल्ट होता है सॉलिड, और बॉइल क्या होता है, लिक्विड। सिंपल सी चीज़ है। मेल्टिंग, मेल्टिंग किसके लिए यूज़ किया, सॉलिड, क्योंकि मेल्ट सॉलिड होता है। आपने कभी सुना है कि लिक्विड मेल्ट हो रहा है, मेल्ट होता है सॉलिड, और जो लिक्विड होता है उसको अपने बोलते हैं, जैसे वाटर बॉईल हो रहा है या मिल्क बॉईल हो रहा है, तो वो अपने किसके लिए डिनोट करते हैं, लिक्विड के लिए। ओके, जो डेफिनेशन उसकी बिल्कुल उसकी तरह सेम ही है, बस आपने क्या करना है डेफिनेशन के अंदर जहाँ पे लिक्विड है, जो सॉरी सॉलिड है वहाँ पे लिक्विड यूज़ करना है, जहाँ पे लिक्विड है वहाँ पे आपने गैस यूज़ करना है। जिसके लिए क्या होगा, the temperature at which liquid state goes into the gaseous state, same उसमें वही बात, at atmospheric pressure. Pressure student देखिए वही रहना चाहिए, atmospheric pressure, okay, is called boiling point. इसको ठीक है शॉर्ट फॉर्म में हम इसको क्या लिख सकते हैं, बॉइलिंग पॉइंट। जैसे शॉर्ट फॉर्म में हमने मेल्टिंग पॉइंट को क्या लिखा है, एमपी, वैसे इसमें शॉर्ट फॉर्म में इसको क्या लिखेंगे, बीपी। I think student आपको बिल्कुल क्लियर हो चुके हैं, ठीक है। अब अपने जैसे यहाँ पे लिक्विड के बारे में अपने बात कर लेते हैं, तो यहाँ पे जैसे मैंने देखा, मैं आपको बताया था जो लिक्विड आइस है, आइस जीरो डिग्री सेल्सियस पे क्या होता है, लिक्विड में स्टार्ट होते हैं। अब मैंने यहाँ पे क्या लिया है, ये लिक्विड लिया, क्योंकि हम लिक्विड के बारे में बात करें, we take liquid, liquid को अपने अब किसमें कन्वर्ट करना है? गैस में कन्वर्ट करना है। तो इसको मतलब हम इसको क्या करेंगे? बॉईल करेंगे। तो यहाँ पे आप ऊपर इसमें लिख सकते हैं मेल्ट, यहाँ पे इसको अपने क्या लिखेंगे? इसको बॉईल। तो ये ठीक है, इसको जब अपने बॉईल करेंगे तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? गैस के पार्टिकल्स में। ठीक है, किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? गैस के अंदर। और गैस में कन्वर्ट होगा तो आपको ये पता है कि आपको इसका जो गैस, सॉरी, इसका बॉइलिंग पॉइंट क्या होता है? बॉइलिंग पॉइंट इसका क्या होगा? इसका जीरो डिग्री सेल्सियस था, तो इसका अगर अपने बात करें तो हंड्रेड डिग्री सेल्सियस होता है। कितना होता है? हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। ये स्टूडेंट मैं आपको बात बार बार एक बात क्लियर कर रहा हूँ कि जो सभी का जो मेल्टिंग पॉइंट है, जो बॉइलिंग पॉइंट होता है, स्पेसिफिक होता है, किसी का सेम नहीं होता। अब ये मत कहना कि हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पे ही सभी जो लिक्विड हैं वो गैस में फॉर्म में कन्वर्ट होंगे, या सभी जो सॉलिड हैं वो जीरो डिग्री सेल्सियस पे ही लिक्विड में कन्वर्ट होंगे। Every metals, uh, sorry, every solid और every gas has a specific boiling and specific melting point. Okay student, अब आपको ये जो टर्म्स जो मैं लेटेंट हीट में जो यूज़ करने वाला था वो मैंने आपको पहले से ही क्लियर कर दिया है, क्योंकि लेटेंट हीट में मैं इन टर्म्स का यूज़ करने वाला हूँ। अब अपने जो बात करने वाले हैं, हमारा जो इंपॉर्टेंट जो टॉपिक है आज का, लेटेंट हीट। ओके <clears throat> देखिए स्टूडेंट, लेटेंट हीट के बारे में अगर अपने बात करें तो शायद कुछ बच्चों को पता भी होगा या कुछ बच्चे इसके बारे में जानते भी होंगे, क्योंकि अगर आपने इसके बारे में पहले पढ़ा हो तो लेटेंट जो वर्ड जो है, एक इंग्लिश का जो वर्ड है, लेटेंट का मीन क्या होता है? Hidden. Latent heat. Latent heat के बारे में अपनी बात करें तो what is the mean of latent? Latent का मतलब क्या होता है? Hidden. Okay, hidden heat and you can say hidden energy. Okay, hidden energy. Clear हो रही है बात ये? यानी कि जो लेटेंट हीट को अपने क्या कह सकते हैं? हिडन हीट या हिडन एनर्जी। ओके, जो विजिबल नहीं है <coughs> सॉरी, जो आपको दिखाई नहीं दे रही है। तो लेटेंट हीट को अपने दो टाइप में इसको डिवाइड करते हैं। एक तो आपका जो क्या होगा, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन। तो फर्स्ट जो इसका जो होगा टाइप, या इसको अपने इसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर लेते हैं लेटेंट हीट को। के दो पार्ट इसके हम जो डिस्कशन करने वाले हैं। फर्स्ट पार्ट के बारे में अपने बात करें तो latent heat of fusion, latent heat of fusion, और यहाँ पे अपने बात करते हैं इसमें latent heat of vaporization. Okay, latent heat of fusion and latent heat of vaporization. Okay student, this is a two type of latent heat. First of all मैं दोबारा आपको रिपीट करता हूँ, लेटेंट हीट का मीन क्या है? हिडन हीट या हिडन एनर्जी। ओके, इसके टू टाइप्स हैं, two types of latent heat, latent heat of fusion and latent heat of vaporization. Latent heat of fusion जो है ये अपने किसके लिए यूज़ करेंगे? ये यूज़ करेंगे अपने सॉलिड के लिए। किसके लिए यूज़ करेंगे?
सॉलिड के लिए, सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए। और लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन किसके लिए यूज़ करेंगे? लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करने के लिए। ओके, तो यहाँ से आपको क्लियर हो रहा है फ्यूजन। फ्यूजन का मतलब when solid melt and convert into liquid. जब सॉलिड मेल्ट होना स्टार्ट होता है तो उसको ये कह सकते हैं फ्यूज होना स्टार्ट होता है, तो ये उसको अपने बोलते हैं फ्यूजन। और वेपोराइजेशन से तो नाम से आपको क्लियर हो रहा है कि वेपोराइजेशन, वेपर किसकी कन्वर्ट, वेपर में बनेगा, किसका बनेगा, वो लिक्विड से वेपर में कन्वर्ट होगा, ठीक है। तो liquid convert into gas is vaporisation. Okay, तो अपने इसको जो डिफाइन कर लेते हैं, इसकी जो डेफिनेशन है, डेफिनेशन इसकी देख लेते हैं। What is the mean of latent heat of fusion. तो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन की डेफिनेशन अपने सबसे पहले देखते हैं। तो आप इसको कहते हैं it is a amount of, it is a amount of energy required to change 1 kg of solid into 1, uh, kg of solid into liquid at atmospheric pressure, okay, at atmospheric pressure at its melting point is known as latent heat of fusion. <clears throat> Okay, तो इसकी डेफिनेशन क्या हुई? <coughs> Sorry, it is a amount of energy required to change 1 kg of solid into liquid at atmospheric pressure at its melting point is known as heat of fusion. अब देखिए स्टूडेंट, इसके अंदर देखिए मैंने आपके जो टर्म्स जो मैंने आपको पहले क्लियर किए थे, मैंने देखो यहाँ पे टर्म यूज़ किया है मेल्टिंग पॉइंट, ठीक है, फिर मैंने यहाँ पे एक वर्ड यूज़ किया है एटमॉस्फेरिक प्रेशर। अब आपको क्लियर होगा कि मैंने आपको लेटेंट हीट करवाने से पहले मैंने आपको वो टॉपिक्स, वो जो टर्म्स क्लियर क्यों किए हैं, क्योंकि मुझे पता था कि ये टर्म्स यहाँ पे जब आएँगे तो आपको काफ़ी दिक्कत होगी। अगर मैं सीधा भी इसको करवा सकता था, लेकिन आपको ये तो पता होना चाहिए ना कि उन टर्म्स का मतलब क्या है, क्योंकि मैंने आपको वीडियो बनाने से पहले जो स्टार्टिंग जो वीडियो बनाई थी मैंने उसमें आपको एक बात क्लियर की थी, साइंस को रटना नहीं है, साइंस को समझना है, साइंस को फील करना है। ओके, साइंस तभी समझ में आती है जब उसके आपको हर एक टर्म्स क्लियर हो, हर एक टर्म्स का मतलब आपको क्लियर हो।
टर्म्स क्लियर होंगे तभी आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तभी आपके माइंड में वो ज़्यादा टाइम तक परमानेंटली स्टेबल हो पाएगा। रट्टाफिकेशन करेंगे तो देखिए रट्टाफिकेशन में ना तो आपको टर्म्स का मतलब पता होता है, ना आपको कॉन्सेप्ट का पता होता है। आप उसको रट ज़रूर लेते हैं और कुछ टाइम के लिए आपको वो याद भी हो जाता है, लेकिन वो एक प्रोडक्टिविटी आपको प्रोवाइड नहीं करवाता और वो आपके लिए लाइफ टाइम आपको बेनिफिट भी नहीं दे पाएगा। ठीक है कि आप रट के उसको आप अपने स्कूल के अंदर टेस्ट के अंदर एक अच्छे मार्क्स गेन कर सकते हैं, लेकिन वो मार्क्स आपके कोई भी काम के नहीं है अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है, क्योंकि आपको रट्टाफिकेशन का तो आप उसमें परफेक्शन ले लेंगे, लेकिन आपको जो कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, आपको नॉलेज नहीं आएगा। हम यहाँ पे बात करें नॉलेज के बारे में कि आपका नॉलेज कैसे इंक्रीज़ हो, ठीक है? नॉलेज तभी इंक्रीज होगा तब आपको जब टर्म्स क्लियर हो, जब आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो। अब अपने स्टूडेंट बात करते हैं तो यहाँ पे लेटेंट हीट ऑफ़ वेपोराइजेशन के अंदर, इसके अंदर इसकी जो डेफिनेशन आपने लिखना है it is same ये डेफिनेशन होगी, बस आपने कुछ जो टर्म्स चेंज करने हैं। It is a amount of energy required to change one K G of, अब यहाँ पे देखिए सॉलिड की जगह यहाँ पे क्या आ जाएगा, liquid into gas at atmospheric pressure at its boiling point is known as latent heat of vaporization. Okay student, बहुत ही अच्छी तरह से आपको क्लियर हो गया होगा। इसके अंदर आप देखिए यहाँ पे आपने क्या लिए, यहाँ पे आपने लिक्विड, यहाँ पे आपने सॉलिड जो लिया था सॉलिड को आपने किसमें कन्वर्ट किया है, लिक्विड में। यहाँ पे आपने क्या किया, लिक्विड को लिए और किसमें कन्वर्ट किया है, गैस के अंदर। बाकी सारी डेफिनेशन सेम है। यहाँ पे आपने मेल्टिंग पॉइंट यूज़ किया और यहाँ पे आपने बॉइलिंग पॉइंट यूज़ किया। रीज़न आपको क्लियर हो गया, बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट हमने क्यों नहीं, क्योंकि यहाँ पे सॉलिड था और यहाँ पे क्या था, लिक्विड था। अब देखिए सिंपल से एक मोटी मोटी बात आपको क्लियर होती है। अगर मान लीजिए कि आपने यहाँ पे वन के जी, we take one K G solid आपने लिया है और उस वन के जी सॉलिड को आपने लिक्विड में कन्वर्ट करना है। किसमें कन्वर्ट करना है, लिक्विड में कन्वर्ट करना है। तो उस वन के जी सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए जो भी आपको रिक्वायर्ड एनर्जी है, जो भी आपको रिक्वायर्ड यानी कि जो एनर्जी आपको रिक्वायर्ड है, जो एनर्जी आपको चाहिए, उस एनर्जी को अपने क्या बोलते हैं, रिक्वायर्ड एनर्जी को latent heat of fusion. Okay, और यहाँ पे अपने क्या बात करें, यहाँ पे आपने जो वन के जी सब्सटेंस लिया हुआ है, वन के जी आपने जो लिक्विड लिया हुआ है, ठीक है, ये लिक्विड आपका कितना है? <clears throat> जैसे हमने वहाँ पे वन के जी लिया था, यहाँ पे वन के जी लेना है। इस वन के जी को आपने किसमें कन्वर्ट करना है? गैस के अंदर कन्वर्ट करना है। किसके अंदर कन्वर्ट करना है? गैस के अंदर कन्वर्ट करना है। तो यहाँ भी आपको एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी। कोई ना कोई एनर्जी तो आपको चाहिए ना, कि यहाँ भी जो रिक्वायर्ड एनर्जी जो आपकी होगी, वो रिक्वायर्ड एनर्जी को अपने क्या बोलेंगे? लेटेंट हीट ऑफ़ वेपोराइजेशन ठीक है स्टूडेंट वन के जी सॉलिड को आपने लिक्विड में कन्वर्ट किया, जो एनर्जी आपको चाहिए, उसको एनर्जी को अपने ने क्या बोला? लेटेंट हीट ऑफ़ फ्यूजन मतलब कि जो मेटल जो है या जो कोई सॉलिड जो है वो मेल्ट होगा फ्यूज होगा और लिक्विड में कन्वर्ट होगा, उसके लिए जो एनर्जी आपको चाहिए होगी उसको बोलेंगे लेटेंट हीट ऑफ़ फ्यूजन और इसको अपने क्या बोलेंगे? लेटेंट हीट ऑफ़ वेपोराइजेशन ठीक है स्टूडेंट आपको I think बहुत अच्छी तरह से आपको क्लियर हो चुके हैं। अब अपने नेक्स्ट अपने बात करते हैं। ये जो टॉपिक है, इस टॉपिक को अब मैं आपको एक <coughs> सॉरी एक ग्राफ के थ्रू आपको मैं रिप्रेजेंट करता हूँ। एक ग्राफ के थ्रू आपको मैं समझाने की कोशिश करता हूँ कि लेटेंट हीट क्या है लेटेंट हीट ऑफ़ फ्यूजन क्या है और लेटेंट हीट ऑफ़ वेपोराइजेशन क्या है। एक यहाँ पे एक अपने ग्राफ ड्रॉ करते हैं। I draw a graph ताकि आपको ग्राफ से वो काफ़ी अच्छी तरह से क्लियर हो जाए। ओके अब इस ग्राफ के बारे में अपने बात करें, मैंने यहाँ पे टू डायमेंशन के अंदर इसको मैंने लिया है और यहाँ पे अपने इसको नीचे लिख लेते हैं हीट। ओके विजिबल है आपको इस तरह से, या मैंने यहाँ पे हीट ले लिया, या हीट यहाँ कह सकते हैं, या इसको एनर्जी जो आपने सप्लाई की है इसको। ओके और यहाँ पे अपने बात करते हैं, इस डायमेंशन के अंदर अपने लेते हैं टेम्परेचर। ओके यहाँ पे मैंने नीचे तरफ़ यहाँ पे क्या मेंशन किया है, हीट, और यहाँ पे मैंने क्या लिया है, टेम्परेचर। ओके अब देखिए स्टूडेंट, अब इस ग्राफ के अंदर मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, जैसे मैंने सॉलिड है, सॉलिड को लिक्विड में और लिक्विड को फिर गैस में जब कन्वर्ट करते हैं तो कौन कौन से स्टेप्स से हम गुजरते हैं, तो वो स्टेप्स आपको यहाँ पे मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे एक मैं एक लीनियर, एक मैंने एक लाइन ड्रॉ की है। डायग्राम देखिए, टेंशन मत लेना कि सर ने यहाँ पे क्या ड्रॉ कर दिया है, बड़ा ही एक सिंपल एक मैंने एक ग्राफ ड्रॉ किया है। ओके, तो इस ग्राफ के थ्रू आपको ये जो सारा जो कॉन्सेप्ट है, सारे मैंने थ्योरेटिकल पोर्शन जो आपको मैंने बताया, ये सारी चीज़ आपको इस एक सिंगल ग्राफ के अंदर हंड्रेड परसेंट आपको क्लियर हो जाएगी। ओके, यहाँ पे ये जो टेम्परेचर जो है, इस टेम्परेचर को मैं यहाँ पे लेता हूँ zero degree. Okay, zero degree Celsius है, और यहाँ पे ये जो टेम्परेचर है, इस टेम्परेचर को अपने ले लेते हैं यहाँ पे Hundred degree Celsius. Okay student, यहाँ पे ये जो टेम्परेचर मैंने जो लिया है ये जीरो डिग्री सेल्सियस है और यहाँ पे ये जो टेम्परेचर है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है। अगर इस टेम्परेचर के बारे में अगर अपने बात करें तो यहाँ मैं कोई एक मैटर लेता हूँ, कोई भी एक मैंने यहाँ पे एक मैटर लिया है, ठीक है। यहाँ पे एक मैंने ये इस पॉइंट पे यहाँ पे एक मैंने कोई मैटर लिया है, कोई मैटर जो है वो सॉलिड फॉर्म में है। कौन से फॉर्म में है? सॉलिड फॉर्म में। ओके, अब सॉलिड फॉर्म में मैंने यहाँ पे कोई मेटल लिया है और उस सॉलिड फॉर्म जो सॉलिड मैटर को मैंने यहाँ पे कॉन्स्टेंटली मैंने क्या किया, हीट प्रोवाइड करना स्टार्ट किया। यहाँ पे जो क्या है, हीट है, ठीक है। और यहाँ पे जो आपका जो टेम्परेचर की जो रीडिंग है, यहाँ पे कितना टेम्परेचर होगा और यहाँ पे अपनी जो हीट जो होगी वो कितनी है। क्लियर हो रही बात ये? ठीक है स्टूडेंट, आपको समझ में आ रहा है, यानी कि किस मान लो पॉइंट के ऊपर वो जो आपका जो मैटर्स होगा कौन से स्टेट में होगा, ठीक है, कितनी एनर्जी मैंने उसको सप्लाई कर दी है। ये आपकी टोटल एनर्जी हो जाएगी, यहाँ पे कितनी टोटल एनर्जी आ गई और यहाँ पे जो टेम्परेचर आपका होगा कि किस पॉइंट पे कितना टेम्परेचर है। ओके, अब अपने यहाँ पे डिस्कशन करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ यहाँ पे जो मैंने सॉलिड जो मेटल लिया है उस सॉलिड मैटर को मैंने कॉन्स्टेंटली मैंने हीट प्रोवाइड की। आपने देखा कि कोई भी अगर अपने सॉलिड लेते हैं, क्या उसको हीट प्रोवाइड करते हैं, क्या वो हैंड टू हैंड ही मेल्ट होना स्टार्ट हो जाता है? नहीं, वो कुछ टाइम पर जाके क्या था, मेल्ट होता है, तब तक वो क्या था, सॉलिड फॉर्म में रहता है। यानी कि इस पॉइंट पे मैंने इसको क्या किया, इसको हीट मैंने प्रोवाइड करना स्टार्ट किया। अब देखिए हीट इंक्रीज होती जा रही है, तो कॉन्स्टेंटली एक लीनियर फॉर्म के अंदर इसका क्या था, टेम्परेचर इसका इंक्रीज होता जा रहा है, ठीक है। एक कांस्टेंट लीनियर फॉर्म का मतलब यहाँ पे क्या है कि कॉन्स्टेंटली यहाँ से क्या हो रहा है, टेम्परेचर इंक्रीज हो रहा है और इसकी जो हीट होती है वो बढ़ती जा रही है कि आपका जो मैटर जो होगा, जो मैटर आपने लिया वो गर्म होना स्टार्ट हो जाएगा। गर्म होना स्टार्ट हो रहा है मतलब उसकी एनर्जी बढ़ती जा रही है और टेम्परेचर यहाँ से इंक्रीज होता स्टार्ट हो रहा है। तो एक जब पॉइंट जब यहाँ पे आएगा जीरो डिग्री सेल्सियस, तो ये मैं यहाँ पे जो एग्जाम्पल अपने एग्जाम्पल यहाँ पे अपने वाटर का लेते हैं, यहाँ पे इसको मैंने ले लिया आइस, ठीक है। आइस का एग्जांपल लेते हैं क्योंकि आइस का मैंने पहले भी एग्जांपल लिया था तो उससे आपको अच्छे से क्लियर होगा। तो जब मैंने आइस यहाँ पे लिया सॉलिड फॉर्म के अंदर, तो इस पॉइंट से मैंने जो उसको हीट करना स्टार्ट किया, इसको टेम्परेचर देना स्टार्ट किया, कंटिन्यू टेम्परेचर दिया जा रहा है और एक लीनियर फॉर्म के अंदर ये ग्राफ राइज हो रहा है। ओके, यानी कि अभी जो वो आइस है वो मेल्ट होनी स्टार्ट नहीं हुई है, लेकिन एक पॉइंट ऐसा आएगा जब वो मेल्ट होना स्टार्ट हो गया। और मेल्ट होना स्टार्ट कब होती है, वो अपने मेल्टिंग पॉइंट पर, यानी कि यहाँ पे इसका जो जीरो डिग्री सेल्सियस है ये इसका क्या है, इसको शॉर्ट फॉर्म में इसको मैं एम पी लेता हूँ, इसका एम पी यानी मेल्टिंग पॉइंट पर जाके ही ये जो आइस होगी वो मेल्ट होना स्टार्ट होगी। ओके, अब यहाँ पे जो जब तक वो मेल्टिंग होना स्टार्ट नहीं होती तब तक उसका टेम्परेचर तो इंक्रीज होता है, लेकिन वो मेल्ट नहीं होती। इसी वजह से यहाँ से जो ग्राफ है वो लीनियर फॉर्म में जा रहा है। ओके, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन इस तरह से जा रही है। अब देखिए यहाँ पे ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट को अपने यहाँ पे जैसे मान लेते हैं ये जो ए पॉइंट है, ए पॉइंट पे यहाँ पे जो आपका ये जो सारा जो सब्सटेंस अभी कौन से फॉर्म में है, सॉलिड फॉर्म में है, ठीक है। अभी सॉलिड फॉर्म में है, ऐसा थोड़ी कि वो सारा भी मेल्ट हो जाए, यहाँ से वो मेल्ट होना स्टार्ट हुआ है। अभी यहाँ से मेल्ट होना इस जीरो डिग्री सेल्सियस के ऊपर वो मेल्ट होना स्टार्ट हुआ है। It getting convert into या it getting चेंज इनटू या कह सकते हैं सॉलिड टू लिक्विड, यानी सॉलिड टू लिक्विड में वो चेंज होना स्टार्ट होगा। ओके, अब यहाँ पे पूरा मैटर जो सॉलिड फॉर्म में है, अब यहाँ पे आपने कॉन्टिन्यूसली इसको क्या किया, हीट प्रोवाइड किया, और इस बी पॉइंट पर आकर वो क्या हो जाएगा, सारा का सारा लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। <clears throat> ओके, मैं आपको फिर रिपीट कर रहा हूँ, इसको ग्राफ को ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले देखिए यहाँ ये जो मैंने आइस लिया, इस आइस को मैंने टेम्परेचर इंक्रीज करना स्टार्ट किया, कॉन्टिन्यूसली इसको टेम्परेचर दिया, कंटिन्यू दे रहा हूँ मैं टेम्परेचर को, मैंने कहीं भी इसको स्टॉप नहीं किया है। टेम्परेचर दिया, एक पॉइंट ऐसा आया कि जहाँ से सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट हुआ। ये पॉइंट है जहाँ पे स्टार्टिंग हुई है, लेकिन अभी यहाँ पे सारा सॉलिड फॉर्म में है, अभी तो स्टार्ट हुआ है। तो ये बी पॉइंट तक आते आते ये सारा जो सॉलिड जो होगा वो लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पे एक बात नोटिस कीजिए कि जब ए पॉइंट से जब बी पॉइंट तक ये सॉलिड से जब लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है तो टेम्परेचर देखिए कितना है, टेम्परेचर अभी जीरो डिग्री सेल्सियस ही है। लेकिन क्या मैंने हीट देना बंद कर दिया? नहीं। यहाँ पे देखिए एक क्वेश्चन आपके माइंड में आना चाहिए, this question should raise our mind. आपके माइंड में क्वेश्चन राइज होना चाहिए कि टेम्परेचर यहाँ पे इंक्रीज क्यों नहीं हुआ। आपने किसी मैटर को आप कंटिन्यू एनर्जी दे रहे हैं, कंटिन्यू आप उसको हीट दे रहे हैं, तो उसके अंदर क्या होना चाहिए, वो हीट उसका यानी कि उसका टेम्परेचर इंक्रीज होना चाहिए। यहाँ से आप उसको हीट प्रोवाइड करवा रहे हैं, हीट प्रोवाइड करवा रहे हैं तो टेम्परेचर सिंपल सी बात है इंक्रीज होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे टेम्परेचर इंक्रीज नहीं हो रहा। यही हमारा क्वेश्चन है, यही आपका क्वेश्चन आपके माइंड में राइज होना चाहिए कि सर टेम्परेचर राइज क्यों नहीं हुआ। टेम्परेचर इसलिए राइज नहीं हुआ कि जब तक सॉलिड सारा लिक्विड में कन्वर्ट नहीं होता तब तक ये जो सारी जो एनर्जी हम उसको प्रोवाइड करवा रहे हैं, ये सारी एनर्जी सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होने के लिए कंज्यूम हो जाती है। स्टूडेंट आपको मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, देखिए ग्राफ द्वारा समझिए, जब किसी सॉलिड को हीट करते हैं तो उसका टेम्परेचर लीनियरली राइज होता है। कैसे राइज होता है? लीनियरली, जब तक कि वो अपने मेल्टिंग पॉइंट तक ना पहुँच जाए, जब तक कि अपने वो मेल्टिंग पॉइंट पर ना पहुँच जाए। और मेल्टिंग पॉइंट तक पहुँचने के बाद में क्या होता है, जो हीट आपने उसको कॉन्स्टेंटली आपने उसको कंटिन्यू रखी है, हीट आप उसको कंटिन्यू प्रोवाइड करवा रहे हो जब तक ये सारा सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट ना हो जाए। ठीक है, अब फ्रैक्शन बाय फ्रैक्शन, ऐसा तो नहीं कि सारा सॉलिड एक साथ ही लिक्विड में कन्वर्ट हो गया, ये फ्रैक्शन बाय फ्रैक्शन स्लोली धीरे धीरे कॉन्स्टेंटली रेगुलरली क्या होगा, लिक्विड में कन्वर्ट होना स्टार्ट होगा। ठीक है, और जब तक कि वो सारा कन्वर्ट नहीं हो जाता तब तक टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। क्यों? क्योंकि जब सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है तो वो सारी एनर्जी सॉलिड को धीरे धीरे फ्रैक्शन बाय फ्रैक्शन लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए वो एनर्जी यूज़ होती रहेगी। इस वजह से उसका जो टेम्परेचर जो होगा वो राइज नहीं होगा। आपको फिर आपको क्लियर कर रहा हूँ टेम्परेचर क्यों नहीं राइज हुआ, कि ये जो सॉलिड है आपको ये पता है सॉलिड के पार्टिकल्स मैंने आपको बताया सॉलिड के जो पार्टिकल्स क्या होते हैं काफ़ी नज़दीक होते हैं।
ठीक है, सॉलिड के पार्टिकल्स क्या होते हैं, काफ़ी नज़दीक होते हैं। अब आपने क्या किया, इस सॉलिड के पार्टिकल्स को आपने इसको एनर्जी देना स्टार्ट किया, तो सॉलिड के पार्टिकल्स क्या एक साथ ही लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएँगे? नहीं, उसके पार्टिकल्स धीरे धीरे क्या होंगे, धीरे धीरे दूर जाना स्टार्ट होंगे। ठीक है, धीरे धीरे दूर जाना स्टार्ट होंगे जब तक कि सारे पार्टिकल्स दूर नहीं चले जाते या इनकी सभी की जो काइनेटिक एनर्जी बढ़ नहीं जाती या सभी के जो इंटर इंटर पार्टिकल फोर्स जब तक सारा का ब्रेक नहीं हो जाता, कम नहीं हो जाता, तब तक टेम्परेचर राइज नहीं होता। अगर सारा लिक्विड में कन्वर्ट हो चुका है, अब यहाँ से टेम्परेचर क्या होगा, राइज होना स्टार्ट होगा। ठीक है, अब फिर आपको ये क्वेश्चन क्लियर होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आता भी है कि जब यानी सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है लेकिन उसका टेम्परेचर राइज नहीं हो रहा है, क्यों? तो आपका आंसर ये होगा कि जब तक सारा सॉलिड लिक्विड में कन्वर्ट नहीं हो जाता तब तक टेम्परेचर राइज नहीं होता, क्योंकि उसके जो जो एनर्जी आप प्रोवाइड करवा रहे हैं, जो इसको हीट दी जा रही है, वो सारी हीट सॉलिड को लिक्विड में कन्वर्ट करने के लिए यूज़ हो जाती है। उसके फ्रैक्शन बाय फ्रैक्शन उसको तोड़ने के लिए, उसके फोर्स को कम करने के लिए वो सारी एनर्जी यूज़ होती रहती है। तो ये एक तरह से कौन सी एनर्जी होगी, हिडन एनर्जी। कौन सी एनर्जी होगी, हिडन एनर्जी। यानी आप उसको एनर्जी तो दे रहे हैं लेकिन वो एनर्जी आपको दिखाई नहीं दे रही, वो एनर्जी सारी जा कहाँ रही है, टेम्परेचर तो बढ़ नहीं रहा। आपने इसको एनर्जी दी लेकिन एनर्जी आपको कहीं दिखाई नहीं दे रही, एनर्जी आपने प्रोवाइड करवा दी और इसका टेम्परेचर तो बढ़ना चाहिए था, तब तो आप कहते हैं कि हम एनर्जी दे रहे हैं और टेम्परेचर राइज हो रहा है, टेम्परेचर राइज नहीं हो रहा तो वो एनर्जी जा कहाँ रही है, वो एनर्जी सारी की सारी इस पार्टिकल्स को दूर करने में जा रही है। सॉलिड के पार्टिकल्स के बीच में जो इंटर पार्टिकल जो फोर्स होता है, कौन सा फोर्स होता है, इंटर पार्टिकल जो फोर्स जो होता है, उस इंटर पार्टिकल जो फोर्स होता है उसको ब्रेक करने के लिए यूज़ हो रही है। क्या करने के लिए यूज़ हो रही है, ब्रेक करने के लिए। जब तक कि वो सारे इंटर पार्टिकल्स के बीच में फोर्स ब्रेक नहीं हो जाता या उनके इंटर पार्टिकल्स से जो बीच में जो फोर्स है वो वीक नहीं हो जाता, तब तक टेम्परेचर राइज नहीं होता, यानी कि सारा टेम्परेचर तब तक इस प्रोसेस में लगा रहता है। ओके, अब अपनी बात करें यहाँ पे जब लिक्विड बन जाएगा, अब इसका टेम्परेचर देखिए राइज होना स्टार्ट होगा। हम कॉन्टिन्यूसली हीट प्रोवाइड कर रहे हैं स्टूडेंट, हमने हीट को रोका नहीं है। कॉन्टिन्यूस जब इसको हीट प्रोवाइड करवाया, ठीक है, तो यहाँ से देखिए जैसे यहाँ से ग्राफ इस पॉइंट तक जा रहा था, अब यहाँ से पॉइंट जो है लिक्विड से इस तरफ ऊपर की तरफ मूव करेगा। और कब तक यानी कि लीनियर फॉर्म में जाएगा, जब तक कि वो अपने बॉइलिंग पॉइंट तक ना पहुँच जाए। जैसा कि आपने टेम्परेचर देना स्टार्ट किया सॉलिड फॉर्म में, वो तब तक टेम्परेचर एक लीनियर फॉर्म में चला जब तक कि यहाँ पे मेल्टिंग पॉइंट नहीं आ गया। जब तक अपने मेल्टिंग पॉइंट रीच नहीं हुआ तब तक वो टेम्परेचर क्या हुआ, कॉन्स्टेंटली या एक लीनियर फॉर्म के अंदर राइज हो रहा है। लेकिन यहाँ पे अगर अपने स्टेट के बारे में बात करें तो इस जगह पे स्टेट चेंज नहीं हुई, स्टेट वहीं जाके चेंज होगी जब उसका या तो मेल्टिंग पॉइंट आएगा या उसका बॉइलिंग पॉइंट आएगा। ठीक है, अब ये लिक्विड में आ चुके हैं। अब लिक्विड में आने के बाद में आपने इसको कंटिन्यूसली अपने क्या किया, हीट देना स्टार्ट किया। अब स्टेट चेंज नहीं हो रही, अभी वो सारा जो मैटर जो है लिक्विड फॉर्म में है। अब कॉन्टिन्यूसली क्या हो रहा है कि आप उसको टेम्परेचर देते जा रहे हो, टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है, और एक पॉइंट ऐसा आता है कि जब टेम्परेचर आपका कितने डिग्री सेल्सियस पे पहुँच जाता है, 100 डिग्री सेल्सियस पे। ज़ीरो डिग्री से आपका टेम्परेचर अब 100 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचेगा, तब जो आपका जो लिक्विड होगा वो लिक्विड क्या होगा, किसमें होना स्टार्ट होगा, वेपर में कन्वर्ट होना स्टार्ट होगा। तो ये यहाँ पे इसका क्या है, बॉइलिंग पॉइंट। ये इसका क्या यहाँ पे बॉइलिंग पॉइंट। क्लियर हो रही बात स्टूडेंट? अब यहाँ पे देखिए लिक्विड में आ चुके हैं। अब लिक्विड में आने के बाद में क्या 100 डिग्री सेल्सियस पे ऑन the spot सारा लिक्विड वेपर में कन्वर्ट हो जाएगा? नहीं, वो वेपर में कन्वर्ट नहीं होगा। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ, जैसे मानो ये ए, ए पॉइंट था, ये बी पॉइंट है और ये सी पॉइंट है। सी पॉइंट पे सारा मैटर कौन सी फॉर्म में है? लिक्विड फॉर्म में है। और यहाँ पे ये जो डी पॉइंट है, डी पॉइंट में ये सारा जो मैटर जो होगा वो कौन सी फॉर्म में बदल जाएगा? गैस फॉर्म में। कौन सी फॉर्म में? गैस फॉर्म में। लेकिन देखिए अब यहाँ पे जो सेम क्वेश्चन यहाँ पे राइज हुआ था, सेम क्वेश्चन यहाँ भी राइज होना चाहिए कि सी से डी तक जाने के लिए, अगर मैं यहाँ से बात करता हूँ, ये सी से डी तक जाने के लिए इस लाइन को अपने यहाँ तक नीचे तक इसको लेके आए, जो एनर्जी को अपने दिखाने के लिए कि कितनी एनर्जी हम इसको दे चुके हैं। सी से डी तक जाने के लिए जो आपने इसको हीट प्रोवाइड किया वो हीट कहाँ पे यूज़ हुई, वो हीट सारी ऐसे ही यूज़ होगी इंटर पार्टिकल्स फोर्स को ब्रेक करने के लिए। ठीक है, यहाँ पे जो लिक्विड है, लिक्विड के पार्टिकल्स इस तरह से हैं और गैस के पार्टिकल्स मान लें इस तरह से हैं। ओके, काफ़ी दूर दूर हैं। अब इनके बीच के इंटर पार्टिकल फोर्स को, इंटर पार्टिकल फोर्स को, इंटर पार्टिकल फोर्स को तोड़ने के लिए सारा क्या हो रहा है, सारी एनर्जी यूज़ हो रही है। और टेम्परेचर आपका तब तक राइज नहीं होगा जब तक आपका सारा लिक्विड गैस में कन्वर्ट ना हो जाए, या जो सारा जो लिक्विड के बीच में इंटर पार्टिकल फोर्स है वो वीक ना हो जाए, जैसे गैस में होता है। जब सारा मैटर गैस में कन्वर्ट हो जाएगा तब आपका टेम्परेचर राइज होना स्टार्ट होगा। स्टूडेंट I think आपको ये टॉपिक बहुत ही अच्छी तरह से क्लियर हो चुका होगा कि क्वेश्चन इसमें जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनता है कि जब एक स्टेट जब दूसरे स्टेट में चेंज होती है तो टेम्परेचर राइज क्यों नहीं होता, यानी सॉलिड जब लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है तो टेम्परेचर वैसा का वैसा मेंटेन क्यों है। तो आपका आंसर क्या होगा कि जो टेम्परेचर यानी कि सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट होने की जो टेम्परेचर जो दिया जा रहा है वो सारा टेम्परेचर इंटर पार्टिकल जो फोर्स है उसको ब्रेक करने के लिए यूज़ हो रहा है। जब तक सारा इंटर पार्टिकल जो फोर्स है वो ब्रेक नहीं हो जाएगा या वीक नहीं हो जाएगा तब तक टेम्परेचर राइज नहीं होगा, वो सारी एनर्जी उसी के अंदर कंज्यूम होगी, उसी प्रोसेस के अंदर यूज़ होगी। और सेम यहाँ पे भी ऐसा है, सारी एनर्जी उसी प्रोसेस में यूज़ होगी। ओके, अब यहाँ पे अपने बात करते हैं कि इस लाइन को जो मैंने नीचे ड्रॉ किया तो यहाँ से अपने बात कर लेते हैं, तो यहाँ तक मैंने इसको एनर्जी प्रोवाइड करवा दी, मान लो Q1, कितनी एनर्जी प्रोवाइड करवा दी Q1, और यहाँ इस पॉइंट पे मैंने इसको प्रोवाइड करवा दी Q2, ठीक है ना। तो Q2 अगर मैं यहाँ पे बात करूँ तो अपने Q2 minus अगर मैं Q1 निकालूँ, Q1 Q2 minus यानी कि Q2 जितनी एनर्जी मैंने प्रोवाइड करवाई है इस पॉइंट तक मैंने एनर्जी स्टार्ट की यहाँ पे ए पॉइंट पे सॉलिड से, ठीक है, यानी कि सॉलिड से यानी लिक्विड में स्टार्ट हो तो मैं इस पॉइंट की और इस पॉइंट की एनर्जी के बीच में मैं डिफरेंस देख रहा हूँ। जो यहाँ पे जो डिफरेंस जो होगा उस डिफरेंस को अपने क्या बोलेंगे, लेटेंट हीट। क्या बोलेंगे इसको अपने, लेटेंट हीट, यानी कि एक ऐसी हीट जो हिडन एनर्जी जो है, जो एनर्जी जो हिडन जो हमें दिख, नहीं दिखाई दे रही, नहीं दिखाई दे रही ना, क्योंकि हमने जो एनर्जी दी वो हमें यहाँ पे टेम्परेचर उसका इंक्रीज हो नहीं रहा, वो एनर्जी जा कहाँ रही है, वो हिडन एनर्जी जो छुपी हुई एनर्जी है वो एनर्जी सारी कहाँ पे यूज़ हो रही है, वो सारे इंटर पार्टिकल्स फोर्स को ब्रेक करने के लिए यूज़ हो रही है। वैसे अपने यहाँ पे निकालें तो यहाँ पे जैसे मैंने क्यू थ्री और यहाँ पे ये जो डी पॉइंट पे है क्यू फोर, तो Q four minus Q three अगर मैं निकालूँ तो ये जो एनर्जी जो होगी वो सारी एनर्जी को अपने क्या बोलेंगे, लेटेंट हीट। ओके, इस वाली एनर्जी को अपने क्या बोलेंगे, लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन, और इस वाले को अपने क्या बोलेंगे, लेटेंट हीट ऑफ वेपोराइजेशन। ठीक है, एक क्वेश्चन यहाँ पे इंपॉर्टेंट और भी बनता है, अगर आपसे पूछा जाए कि सेम टेम्परेचर पे यहाँ पे जो सॉलिड जो है, अगर मैं आइस की बात करूँ, ये आइस का टेम्परेचर कितना है, जीरो डिग्री। यहाँ पे जो लिक्विड है यानी कि जो आइस से लिक्विड बन चुका उसका टेम्परेचर कितना है, जीरो डिग्री, और इसका जीरो डिग्री है, इसका जीरो डिग्री है, दोनों का जीरो डिग्री है, तो काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा किसकी होगी, टेम्प-, सेम टेम्परेचर पर अलग अलग स्टेट है तो काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा किसकी होगी। यहाँ पे फिर मैं बात कर रहा हूँ, यहाँ पे लिक्विड है और यहाँ पे क्या है, गैस है, तो सेम टेम्परेचर है 100 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस पे लिक्विड है और 100 डिग्री सेल्सियस पे गैस है, तो काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा किसकी होगी। तो आपका क्वेश्चन यहाँ पे है kinetic which state, which state have high kinetic energy at same temperature. ठीक है, सेम टेम्परेचर पर किस स्टेट की काइनेटिक एनर्जी ज़्यादा होगी। ठीक है, क्लियर हो गया ये क्वेश्चन। ये मैंने आपको इस टॉपिक के अंदर मैंने ये क्वेश्चन पूछा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन का आपने आंसर कमेंट बॉक्स में आपने देना है। ठीक है, I think student आपको ये जो लेटेंट हीट वाला टॉपिक बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो आगे हो गया होगा। अगर फिर भी अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर आप अपने डाउट से क्वेरी को आप पूछ सकते हैं। ठीक है स्टूडेंट, और इस क्वेश्चन, इस जो हमारा जो यूट्यूब चैनल है इसको आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बेल आइकन को दबाते ही आपको जो भी वीडियो मैं अपलोड करता हूँ वो सबसे पहले आपके पास में उसका नोटिफिकेशन पहुँच जाएगा। ठीक है, और आपके जो सजेशन जो है वैल्यूबल सजेशन वो आप ज़रूर भेजिए ताकि वीडियो की क्वालिटी को और बेहतरीन किया जा सके। ओके स्टूडेंट, तब तक मिलते हैं नई वीडियो के साथ में, तब तक जय हिंद, जय भारत।